जय हिंद, जय शिक्षक साथियों, मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत हरघरतिरंगा एवं meri_mati_मेरा_देश कार्यक्रम के आयोजन हेतु जो दिशा निर्देश दिए गए हैं वो इस आदेश में आपके सामने शेयर कर रही हूँ। प्रेषक हैं शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ और सेवा में सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश। इस विषय के कार्यालय के पत्र संख्या इतने दिनांक 7 अगस्त 2023 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन के पत्र संख्या इतनी दिनांक 31 जुलाई 2023 एवं प्रमुख सचिव संस्कृति अनुभाग उत्तर प्रदेश शासन के पत्र संख्या इतने दिनांक 4 अगस्त 2023 द्वारा प्रदत्त निर्देश अनुपालन में आज़ादी का अमृतमहोत्सव के अंतर्गत हरघरतिरंगा एवं meri_mati_मेरा_देश कार्यक्रम के सफल आयोजन हेतु 9 अगस्त से 15 अगस्त 2023 तक निर्धारित कार्यक्रम और गतिविधियों के आयोजन हेतु विस्तृत दिशा निर्देश प्रदान किए गए हैं। इनके अनुसार सबसे पहले इस संबंध में अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन के पत्र संख्या इतने दिनांक 7 अगस्त 2023 द्वारा दिनांक 9 से 15 अगस्त 2023 तक meri_mati_मेरा_देश अभियान के अंतर्गत दिनांकवार कार्यक्रम और गतिविधियां दी गई हैं। शासन के उपर्युक्त संदर्भ पत्र दिनांक 7 अगस्त 2023 द्वारा बेसिक विद्यालयों में आयोजित कार्यक्रमों के अच्छे 10 फोटोग्राफ्स एवं उपरोक्त कार्यक्रम में सम्मिलित शिक्षकों एवं छात्र छात्राओं की जनपदवार संख्या निदेशालय को उपलब्ध कराने के निर्देश भी दिए गए हैं। शासन के उक्त पत्र द्वारा पंच प्रण की शपथ लेने हेतु दिनांक 15 अगस्त 2023 निर्धारित की गई है। इस संबंध में अवगत कराना है कि मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन के पत्र संख्या इतने दिनांक 5 अगस्त 2023 द्वारा प्रदत्त निर्देश अनुसार आजादी का अमृतमहोत्सव के अंतर्गत दिनांक 9 अगस्त 2023 को पंच प्रण की शपथ ली जानी है। उक्त निर्देश के अनुपालन में प्रदेश के समस्त जनपदों में अवस्थित माध्यमिक विद्यालयों में 9 से 15 अगस्त 2023 तक meri_mati_मेरा_देश अभियान हर हरघरतिरंगा अभियान के अंतर्गत निम्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इसमें सबसे पहले 9 अगस्त को समस्त विद्यालयों में अमृत कलश हेतु मिट्टी का संग्रहण किया जाए। सभी छात्र छात्राओं गांव के खेत बगीचे अन्य स्थानों से मुट्ठी भर मिट्टी लाकर विद्यालय परिसर में इस निमित्त निर्धारित स्तर पर एकत्रित होंगे और लाई गई मुट्ठी भर मिट्टी को कलश में संग्रहित किया जाएगा। कलश की व्यवस्था विद्यालय द्वारा सुनिश्चित की जाए तथा कलश को विद्यालय में सुरक्षित रखा जाए। दूसरा, प्रार्थना के उपरांत माटी गीत का गायन। माटी गीत से संबंधित ऑडियो वीडियो क्लिप की जानकारी आप वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में विद्यालय के समस्त अध्यापक एवं समस्त छात्र छात्राओं की भागीदारी सुनिश्चित की जाए।
तीसरा, समस्त अध्यापकों एवं छात्र छात्राओं द्वारा मुट्ठी में मिट्टी लेकर पंच प्रण की शपथ ली जाए। ये शपथ अभी आपको आगे दिखा दी जाएगी। वेबसाइट पर पंच प्रण शपथ की सामूहिक सेल्फी शिक्षकों द्वारा अपलोड की जाए। 10 अगस्त को जो कार्यक्रम है उसमें meri_mati_mera_desh अभियान के अंतर्गत प्रभात फेरी, तिरंगा यात्रा का आयोजन तथा इससे समस्त अध्यापकों एवं समस्त छात्र छात्राओं द्वारा प्रतिभाग किया जाए। प्रभात फेरी, तिरंगा यात्रा का आयोजन पंचायत स्तर तक ही किया जाए। छात्र छात्राओं को हाईवे, रेलवे लाइन आदि असुरक्षित स्थानों पर ना ले जाया जाए। 11 अगस्त को सभी छात्र छात्राओं की सभा आयोजित की जाए, जिसमें वीरों की गाथा से संबंधित कहानियों का वाचन कराया जाए। अध्यापक गण वीरों की गाथा से संबंधित कहानियों को पूर्व से चिन्हित कर ले एवं समारोह के समय सुगमता से उनकी उपलब्धता सुनिश्चित करें। प्रत्येक विद्यालय के परिसर में कम से कम 20 पौधे का वृक्षारोपण अध्यापकों तथा छात्र छात्राओं द्वारा किया जाए। प्रत्येक पौधे की देखभाल की जिम्मेदारी पृथक पृथक छात्र छात्राओं को दी जाए। 12 अगस्त को स्वतंत्रता सेनानियों एवं शहीदों के जीवन पर आधारित भाषण, निबंध लेखन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाए। उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले विद्यार्थियों को स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त के अवसर पर पुरस्कृत किया जाए। 13 अगस्त 2023 को पेरेंट टीचर मीटिंग के माध्यम से हरघरतिरंगा के संबंध में सभी को जानकारी दी जाए। विद्यालयों के समस्त बच्चों के लिए मध्याह्न विशेष भोजन की व्यवस्था की जाए। कविता गायन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाए। उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले विद्यार्थियों को 15 अगस्त के अवसर पर पुरस्कृत किया जाए। स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर विशेष स्वच्छता अभियान का आयोजन किया जाए। 14 अगस्त को बच्चों हेतु ज्ञानवर्धक कठपुतली एवं जादू आदि के कार्यक्रमों का आयोजन किया जाए। विद्यालय के छात्र छात्राओं एवं अध्यापकों द्वारा राष्ट्रभक्तिपूर्ण ओजपूर्ण कवि सम्मेलनों का आयोजन किया जाए और 15 अगस्त को झंडारोहण एवं राष्ट्रगान का समूह गायन किया जाए। वेबसाइट पर तिरंगे के साथ सामूहिक एकल सेल्फी अपलोड की जाए। अध्यापकों एवं छात्र छात्राओं द्वारा राष्ट्रभक्तिपूर्ण सांस्कृतिक प्रस्तुतियाँ की जाएं तथा इसमें स्थानीय समुदाय को भी आमंत्रित किया जाए। आजादी का अमृतमहोत्सव कार्यक्रम के अंतर्गत meri_mati_mera_desh 9 से 30 अगस्त 2023 तक और हरघरतिरंगा 13 से 15 अगस्त तक अभियान के सफल संचालन हेतु निर्देश प्रदान किए जाते हैं। इस संबंध में मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन एवं प्रमुख सचिव संस्कृति अनुभाग द्वारा दिए गए निर्देश उल्लिखित गतिविधियां कार्यक्रम के आयोजन हेतु तत्काल अग्रेतर कार्रवाई सुनिश्चित की जाए और फोटोग्राफ सहित ईमेल किया जाए। ये आदेश है भवदीय अब्दुल मुबीन, सहायक शिक्षा निदेशक, कृत्य शिक्षा निदेशक बेसिक।
तो ये था वो आदेश जिसके अधीन अब 9 से 15 अगस्त तक जो कार्यक्रम हमें विद्यालयों में संचालित करना है। चलिए अब वो पंच प्रण शपथ देख लेते हैं। अमृतकाल के पंच प्रण में सबसे पहले विकसित भारत का लक्ष्य, दूसरा गुलामी के हर अंश से मुक्ति, तीसरा अपनी विरासत पर गर्व, चौथा एकता और एकजुटता और पांचवा है नागरिकों में कर्तव्य की भावना। मैं शपथ लेता हूँ कि विकसित भारत के निर्माण में अपनी भागीदारी निभाऊँगा। मैं शपथ लेता हूँ कि गुलामी की मानसिकता से मुक्ति के लिए हर संभव प्रयास करूँगा। मैं शपथ लेता हूँ कि देश की समृद्ध विरासत पर गर्व करूँगा और इसके उत्थान के लिए हमेशा कार्य करता रहूँगा। मैं शपथ लेता हूँ कि देश की एकता और एकजुटता के लिए सदैव प्रयासरत रहूँगा। मैं शपथ लेता हूँ कि राष्ट्र के प्रति अपने कर्तव्यों और दायित्वों का पालन करूँगा। मैं शपथ लेता हूँ कि देश के गौरव के लिए प्राण देने वाले वीरों से प्रेरित होकर राष्ट्र की रक्षा, सम्मान और प्रगति के लिए समर्पित रहूँगा।